कि ट्रेन की सीटी क्यों बस्ती है जोर्ड स्टिफिंशन के रेल इंजिन के इन्वेंशन के बाद दुनिया में पहली बार 1825 में लंडेन के डार्लिंग्टन से स्टॉप टंग की बीच रेल चलिए भारत में ट्रेन 1853 में बॉंबे से थाने की बीच में चलिए यह सीटी की आवाज कभी धीरे धीरे कभी छोटी कभी रुख रुख कर कभी लंबी बस्ती है बहुत सी गाने भी सीटी पर बने हैं फिल्मों में बॉलियूड में गाड़ी बुला रही है सीटी बजा रही है चलना ही जिंदगी है जलती ही जा रही है गाड़ी बुला रही है सीटी बजा रही है क्या हमने यह जाने की कोशिस की है कि यह जो सीटी है एक रेलवे के कोड के अंतर गत्रती है इसका एक विशेश मीनिंग है यह एक संकेत है रेलवे के अधिकारियों के लिए स्टेशन मास्टर के लिए ट्रेन के गाड के लिए और आम जनता के लिए भी आए इसे समझने की कोशिस करते हैं जब ट्रेन या सीटी केवल और केवल 11 तरह से बजाए जाती है इसे जानने की कोशिस करते हैं अगर इंजिन का ड्राइवर एक छोटी सीटी बजाता है एक श याड में आ गई है, वो आराम करना चाहती है, वो उसका सफाई होना है, क्लीनिंग होना है, इंजिन का ड्राइवर दो छोटी सीची बजाता है, इसका मीनिंग है कि ट्रेन प्रेटफॉर्म पर लगे हुई है, सिगनल भी मिला हुआ है आगे चलने के लिए, लेकिन वो दो इसलिए बजाता है, उसे ट्रेन के गाड का परमिशन चाहिए, और उसका परमिशन मिलने के बाद वो आगे चलता है, इंजिन का ड्राइवर तीन सीची, तीन छोटी सीची बजाता है, यह बहुत महत्तुन है, इसे हम सब को जानना चाहिए, ट्रेन चल रही है, और वो कि लोको पाइलर्ट का कंट्रोल इंजिन से छूट चुका है, यह इमर्जेंसी चीची सिच्वेशन आगया है, वो गाड को यह बताना चाहता है, कि आप इमर्जेंसी ब्रेक लगा के ट्रेड को जल्दी से रोक दे, अगर ड्राइवर चार्ज शोटी सीजी बजाता है, पो इसका मतलब है, इंजिन में कोई एशूज अराइव हो गया है, कोई प्रॉब्लम हो गया है, और वो गाड से इसका मदद चाहता है, कि वो कन्वे करे, ड्राइवर दो लंबी और दो छोटी सीची बजाता है, तो अब कुना एक गाड को मेसेज कर रहा है, संदेश लेना चा करकर इंजिन में आये, और हम यह जान लें कि गाड is also an engineer, he knows everything about the engine, जो six type of vessel है ट्रेन का, इंजिन का, एक लंबी सीची बजाता है, और उसके बाद एक छोटी सीची बजाता है, इसका मतलब है, कि अब सब कुछ ठीक है इंजिन का, सिगनल भी मिला हुआ है, अब वो गाड को यह कहना चाहता है, कि आप जो इमर्जेंसी ब्रेक लगाया हुए है, वैकम के हुए है, उसको रिलीज कीजी, so we can move ahead, जो सात्वा प्रकार का सीची है, वो है कि ट्रेन चल रही है, और अचानक आप हम अंदर हैं, या जो लोग बाहर हैं, उन्हें एक लगातार बहुत तेज होड सुनाई देता है, लगातार बसता ही चला जा रहा है, इस लंबी सीटी का मतलब है, कि ट्रेन आने वाले स्टेशन के पास पर रुखने वाली नहीं है, यह नौन स्टॉपे स्ट्रेन है, और यह खासकर महत्पूर्ण है उस स्टेशन के लोगों के लिए, कि वो सतर्क हो आठमा विशिल का टाइप है, कि ट्रेन चल रही है और बीच रेलवे क्रॉसिंग आने वाला है, तो इसकी क्रॉसिंग आने के पहले गाड का राइवर रुख रुख कर दो बार विशिल देता है, यह संकेत है उन लोगों के लिए जो रेलवे का क्रॉसिंग का गेट लगे रहने पर भी वो क्रॉस करना चाहते हैं, अपने साइकिल से, मोटर साइकिल से, अपने कभी-कभी घटना भी हो जाती है, तो उनके लिए एक चेतावनी है कि आप लाइन क्रॉस ना करें, नाइथ नवी प्रकार की जो सीटी है, वो है कि ट्रेन चल रही है, तेकि अचानक चोटी सीटी और एक बड़ी सीटी बजाता है, तो एक स्मॉल होण और वन लॉंग होण, या इसका मतलब है कि इस चलती है ट्रेन में किसी ने चेन पुलिंग कर दिया है, और जो ट्रस्मी प्रकार है, वो ही बहुत महत्पून है, वो है सीटी का, कि छे बार चोटी चोटी या संकेत है एक डेनियर का, वालेट को लगता है कि कोई खतरा है, या कोई सामने में कोई लाइन पर और रोध ख़डा कर दिया है, किसी प्रकार का डेनियर है, और वो रेलवे के सुरक्षा अधिकारी जो चब रहे हैं, गाड के लिए या आसपास के लोगों के लिए एक इ जो सिडियूल्ड स्टॉपिश नहीं है, वहाँ वह अचानक रूप जाती है, तो अब क्या होँ, वहाँ से ट्रेन कैसे चलेगी, स्टेशन मास्टर ने किसी बज़े से ट्रेन को रोप लिया हो और फिर सिगनल मिलता है, तो कुछ ठीक होने, लेकिन ड्राइबर वो पहले ए सिटी, फिर एक चोटी सिटी, इसका मतलब है कि वह स्टेशन मास्टर से एक टोकिन का डिवांड कर रहा है, जिसमें बताएं कि क्यों ट्रेन यहां रुकना पड़ा, फिर इस ओन सेफटी, ड्राइबर अपने ओन सेफटी के लिए इस तरह का सिटी बजाता है, यह जानकारी अलाकि बजाया जाता है ट्राइबर के द्वारा, गाड के लिए, रेलवे के करमचारियों के लिए, सुरक्षा से जुड़े लोगों के लिए, स्टेशन मास्टर के लिए, लेकिने आम जंता को भी जाना जिरूरी है, जानने से उनके ज्यात्रा ज्यादा सुख़द और ज् उलाकि ट्रेग